वेशाक पूर्णी माँ पर एक दीपक जलाकर गरीब से गरीब भी हो जाएंगे करोड़ पती मित्रो सादर जैसी कृष्णू हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आचारिधर में इंदर शास्त्री सबसे पहले आपको और आपके पूरे परिवार को वेशाक पूर्णी मा अहा परवकी बहुत बहुत शुपकामनाएं और बधाया भगवान स्री लक्ष्मी नाराण से हम प्रार्थना करते हैं कि आप आगे बढ़े उन्नती करे प्रगती करे स्वस्त रहे व्यस्त रहे और मस्त रहे साथ मई दोजार बीस गुरुवार के दिन वैशाक महा के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा ति थी है वैसे तो पूर्णिमा प्रत्यक महा आती है लेकिन वैशाक महा की जो पूर्णिमा होती है उसका अपने आप में एक विशेस महत्व हमारे धर्म शास्त्रों में बताया है क्योंकि इस पुर्णिमा को सभी देवताओं को अपना खोया हुआ सामराज भगवान नारायन की क्रपा से पुनह प्राप्त हुआ था इसलिए सभी देवताओं ने इस पुर्णिमा तिथी को विशेस वर्दान दिया है यहने इस पुर्णिमा के दिन यदि कोई भी सिद्धी साथना करेंगे या लक्ष्मी प्राप्ती के कोई विशेस उपाई करेंगे तो उनके शिगर ही परिणाम आपको देखने को मिलेंगे पवित्र नदी में जाकर आप इसनान कर सकते हैं यदि नहीं संभव हो तो आप अपने घर में नहाने की बाल्टी में एक बुन गंगा जल नर्वदा जल गोदावरी जल या कोई भी पवित्र नदी का जल डाल करके उससे भी इसनान करेंगे तो भी आपको महान पुर्णिय लक्षमी नरायन का पूजन किया जाता है इसके अलावा धर्मराज का भी पूजन किया जाता है तथा अपने पित्रों के निमित भी तरपन, शाद, पिंडदान, आदी कर्म किये जाते हैं क्योंकि यह पुर्णिमा एक ऐसी पुर्णिमा है जिस दिन यदि कोई भी आप पुर्णिमा होती है तो आप सुबह इसनान करने के बाद शुद्वस्त्र धारन करे तथा वरत यदि करना चाते हैं तो पुर्णिमा का वरत भी कर सकते हैं इसमें एक समय भोजन किया जाता है यहने शाम के समय भोजन किया जाता है दिन में फलाहारादी वस्तुएं आप ग करके उनका पूजन अर्चन करे और भगवान कुबेर का भी पूजन करे साथ ही इस दिन जल कलश का डान किया जाता है जल कलश के ऊपर कोई भी फल रख करके डान करने से अनंत फल की प्राप्ति होती है तथा इस दिन शकर का डान भी किया जाता है घी का डान भी किया जाता है यदि दान आप नहीं कर सकते हैं, तो दान की सामगरी निकाल करके घर में रख दीजिएगा, जब भी आपको ब्राम्हन की प्राप्ति हो जाए, या मंदिर में जाने का योग लगे, तब आप उनको सामगरी प्रदान कर सकते हैं, तो इस प्रकार दान पुन्य के लिए, मंत्र पूरा दिन अति उत्तम है तथा शाम के समय जब चंद्रोदय हो जाए तब एक विशेस उपाई करना है चंद्रोदय का जो समय है वो शाम को लगभग साथ बज करके पांच मिनिट पर रहेगा और अलग-अलग शेहरों में अलग-अलग समय हो सकता है वैसे साथ-पांच के ब आद में आपको एक उपाय करना है बस आपको कोई भी एक दिपक लेना चाहिए मिट्टि का दिपक इसके लिए ले सकते हैं या पीतल का दिपक भी आप ले सकते हैं या अन्य जो भी दिपक आपके घर में उपलब्द है वह आप ले लीजिएगा और थोड़ा सा शुद्ध घी घी आपको लेना है, यह दि शुद्द घी उपलब्द नहीं है तो आप तेल का भी दीपक लगा सकते हैं, इसमें कोई दोश नहीं है, तेल का या शुद्द घी का एक दीपक तयार कर लीजे और अपो रखना है, बत्ती जो होगी रुइक की बत्ती भी हो सकती है या लाल बत्ती में आप लाल रंग का कुंकुम या रोली लगा दीजिएगा यानि बत्ती का जो रंग है वो लाल हो जाए किसी भी प्रकार से और उसको घी में डुबो करके रख लीजिए बत्ती का जो है रंग लाल करके और घी उसमें डाल करके या तेल डाल करके दीपक को आप तयार करके रख लीजिए और आपको दीपक तयार करके अपने पास में चार लोंग रख लेना है और एक छोटा सा लाल कपड़ा आपको रखना है और सबसे पहले आपको माता महालक्ष्मी का पूजन करना है मता महालक्ष्मी जो की कमल पर बेठी हुई महालक्ष्मी का पूजन करना चाहिए याने खड़ी हुई लक्ष्मी का पूजन करने से लक्ष्मी की स्थिर्ता नहीं रहेगी बेठी हुई महालक्ष्मी का आप पहले पूजन करे अच्छी प्रकार से उनको पुश्पचंदन आदी करके उनको पुजन कर दे और कोई भी मीठी वस्तू का भोग लगा दे जैसे आपके घर में मिश्च्री शकर या कोई भी मीठी वस्तू हो चाहे गुर का भी आप भोग लगा सकते हैं या मिठाई उपलब्द हो जाए तो उसका भी भोग लगा सकते हैं कोई भी मिठी वस्तु का भोग माता महालक्ष्मी को लगा दे और उसके बाद में आप शुद्ध घी का दीपक प्रजलित कर ले दीपक प्रजलित करने के बाद में एक हतेली के उपर दीपक को रख ले और दीपक रख करके माता महालक्ष्मी से प्रार्थना करे तथा चंद्रदेव से भी प्रार्थना करे चंद्रमा का भी आप इस्मर्ण करे आप चहे तो खुले स्थान पर बेट कर भी यहाँ पूजा संपन्न कर सकते हैं जहां से आपको चंद्रमा का दर्शन हो जाए तो चंद्रमा और माता महालक्ष्मी दोनों का इस्मर्ण करते हुए हात में दीपक रखे और कहे कि हे माता महालक्ष्मी हे चंद्रदेव हमारे घर में लक्ष्मी का इस्थाई वास हो और हमारी आमदानी में ब्रद्धी हो हमारे कर्जों से हमको मुक्ती प्राप्त हो या हमारे घर में जो पैसा रुक नहीं पा रहा है वह रुकने लगे याने हमारे घर में दश प्रकार की लक्षमी का आगमन हो जो की दशो दिसाओं से हमारे घर में अस्ट लक्षमी के रूप में पदारपन करे और सभी प्रकार की इस्थिर लक्षमी हमारे घर में विराजित रहे घर में सुक्सांती समरद्धी बनी रहे इस प्रकार आप प्रा आपने जो चार लोंग लिये हैं, उनमें से दो लोंग उठा करके आप दीपक के अंदर रख दीजेगा, जो घी और तेल का दीपक आपने जलाया है, उसके अंदर दो लोंग रख दीजेगा, और दो लोंग और जो शेश बचे हैं उनको जो लाल कपड़ा आपने रखा है उसमें बान करके और अपनी तिजोरी में लाकर में या जहां पर भी आप रुपे पैसे रखते हैं ऐसे इस्थान पर आप रख दीजेगा ऐसा करने से आपके घर में लक्षमी का इस्थाई निवास होगा तथा आपके घर में कभी भी पैसो की कमी नहीं आएगी माता महलक्षमी की अपार क्रपा सदेव आपके उपर बनी रहेगी और यहसा करने के बाद आप भगवान लक्षमी नारायन तथा कुबेर का स्मर्ण कर लीजेगा और अपने मन की जो भी प्रार्थना है वह भी आप कर लीजेगा और यदि संभव हो तो वैशाक की पूर्णिमा की पूरी रात अखंड दीपक यदि जलता रहे सुबह तक यह दीपक जलता रहे तो अति उत्तम रहेगा इससे और भी उत्तम फलो की प्राप्ति हो सकेगी यदि अखंड दीपक जलाना संभव नहीं है तो आप कुछ समय के लिए याने जब तक आप जगते रहे तब तक वह दीपक प्रजलित रहे तो भी उत्तम रहेगा इस प्रकार का उपाय आपको पूरी शद्धा के साथ पूरी भक्ति के साथ तथा भावना के साथ करना चाह जब आप विश्वास रखेंगे तभी आपको उत्तम फलो की प्राप्ति हो सकेगी वैसे तो एक दीपक का हमने उपाय आपको बताया है यदि आप चाहते हैं कि संभव हो तो और अधिक दीपक भी आप प्रजुद कर सकते हैं जिस प्रकार दीपावली की रात्री में हम अन अनेक अनेक जगे अलग-अलग जगह पर दिपक स्थापित करते हैं। उसी तरह वेशाथ पुरनिमा की रात्री में भी अलग-अलग स्थानों पर दिपक प्रजुलिद कर देंगे तो अती उत्तम रहेगा। क्योंकि दिपक जलना बहुत ही सकारत्मक उरजा का प्रतीक होता ह दीपक के धुयें से वातावरन में मौझूद हानिकारक सुक्ष्म कीटानू नस्ट हो जाते हैं। दीपक अंधकार और नकारत्मक्ता को मिटा करके प्रकाश फिलाता है। इसलिए मुख्यद्वार के उपर भी दीपक जलाना चाहिए। ध्यान रखना चाहिए कि दीपक से कोई अन्य वस्तू प्रभावित न हो। दीपक को ऐसी दूरी पर लगाना चाहिए। और ऐसी विवस्था करना चाहिए कि दीपक को किसी भी प्रकार से किसी का हाथ पेर या अपमानित तरीके से पाउन नहीं लगे, ऐसे इस्थान पर, सुरक्षित इस्थान पर दीपक को रखना चाहिए, तो यह उपायदिया वैशाक की पूर्णिमा को रात्री के समय करेंगे, तो आपको उत्तम परिणाम देखने को मिलेंगे, और आपकी आर्थिक समस्याओं का निदान जल्द ही आपको मिल जाएगा, और आपके घर में सुक्ष, सान्ति तथा सम्रद्धी का बास होगा, तो भक्त जनों हमने जो ज्यानवर्धत जानकरी आपको प्रदान की है, उसको आप अधिक से अधिक लोगों को शेर करिएगा, लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अबश्यकर लीजिए, आपको और आपके पूरे परिवार को साधर जैसी क्रश्न, साधर धन्यवाद,